आपकर लॉइन अइन्टर कर देने रात नू पूरे सेफ देउते आपकर ए लॉंग लादेने आपकर आपकर पूरे सेवांट देए जड़ी गुंदा पैंदी आ है नंगे पाऊं जमीन पर रहता है और वहीं पर सोता है यानी कि अर्थिंग ट्रेवर्ब हो सकती है हम ठीक ने बोल सकते क्योंकि देशे पे कानून ऐसा है वो अंग्रेहिंस लागू करें क्योंकि आज भी वे तो रहतेमेडिये माफिया थे जुद्या रैल गारीम Daryan प्लियू का hero होगे फिर थोड़े कोली कोई होगा हम चाहते ही नहीं है मेरे को अपने होस्पितल चलाने की को जल्दी नहीं है तो यह बोड़ी को बेवकूफ समझोगे तो डॉक्टर का साथ मैं आप पूछ रहा हूं कि मिक्सी आपके गर में बिल्कुल जब मिक्सी में समान पीस्ते गरम हो जाती है तो क्या करते हो बंद कर दें क्यों चलाओ ना उसको जल जाएक फोड़ा सचला थोड़ा सखाव मेरे बाबू उसको भी करो उसको भी करो ऐसे ही अज़ा अगर टीवी लगा कर रही है तो टीवी को बंद करते हो चलने देते हो बंद करें उसको चला के रखो ना फ्रिज को चला कर दोस्तों आज बहुत ओंड़ा खास जानकारी तो डेनाल सांजी करांगे अज जदे हलाता निकल कर लिए था साथी सेहत की ना कारना करके विगड़ दिया की खाई है क की पहनी है कि साथी रोज दी साथी रोटीन किया एक चीजन असानों त्यान रखना क्यों जरूरी है साथी नाल अचारिया मुनिश जी मजूद ने अज देरा वसी देविच मजूदा खास गलवत करांगे एथे काफी पेसेंट भी आयने उनना देनाल भी गलवत करांगे कि कि उनना ने कि हुजन आदा इलाज हो या सो बहुत सारी यह था बहुत तो डस वाकत है नमस्कार जी में आप तुसी पढ़ लो ते मुलाकाद लए यह आए अपनी परला काफी मुलाकात हो यह नहीं अपनी है जो भी आज़ तो देस भी आश्पीटल लेच पुंचे आगे बहुत सारी में थे वेख रहाएं सीगे के तुसी देसी खुराकाना साथी हो करेला रखेया नम रखेया मैं ही करदा सीगा साथी सेहट वेगर दिया उती शुरुवात साथे खान तो हूं दिया तो सारा यह था सारे ब्मारी ज़दा खाना पीना है तो साड़ा लाइफस्ट पाण भर्या है वेख रिया वेख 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 वना में ब्मारी आपकी करेल पर नीम खाया अनंसे परेख है तोने क्या और प्रैणosa करेली शी चाहिते है आपको को उसके लगता है खून से वहस कुछ तो अपने खाय तो है तो इस उदारन के माद्यम से सारी दुनिया को पेशेंट्स को यह समझाना चाहां है कि हमारे पैरों में रिसेप्तरस है हमारे पैरों में छेद जो की रिसीव करतें नर्जी को हम दिन बर जूत्य चपल में गूमते अब थोड़े साल पहले करोना वह आया था सुनामी आया थी, सुनामी में जानवर नहीं मरे थे, क्यों नहीं मरे थे? थोटे केहन दोगा कि जुत्ती पहुने आता हटेज़े पैरां दे रोमा बंध हो चुक्के है अब दे धरती नहीं संपर्क हो के और वापस एनरजी नहीं ले रहे हैं अगर आप उसको इमिडिये उपाए करा दो तो दो से चार दिन में किसी किसी का दो चार गंटे में आपको बीपी नॉर्मल आना शुरू हो जाएगा शुगर नॉर्मल आने लग जाएगा करके देखो ना अचार यहीं तुसी कह रहे हूं कि जो तुसी इलाज दसे आए ता हर करदे विच है गागा तो यह मैं खिला नहीं सकता अगर मैं खिला के कहूंगा ना शुगर कंट्रोल होगी तो मेरे पर ड्रग एंज मैडिक सब्सक्राइब हो और आपका समान भी कर रहा है माला की टूथ पेस्पेस बिक रही है आप चाहोगे लोगों के दाथ स्वस्त हो जाए बीना टूथ पेस करें तो जो कंपनी बीपी की गोली बना रही है वह महीने की 10 क्रोड गोलियां बेच रही है वह क्यों चाहे मेरी गोल क्रोड हो जाए उनको झाहते है नए मुर्गे मिले नए पेशेंट मिलें अब बईनी फेल किया मुर्गा है उनके लिए मेडिकल माफिया है मैडिकल माफिया यह सारा कुछ कर रहा है तो हम उस मेडिकल माफिया की कमर तोड़ने के लिए आप जैसे भाईयों का और इन पेशन्ट का सारा लेते हैं कि दुनिया ठीक हो जाए तुसे यह इलाज विदी दास दिती के शूगर राइदा काट्रोल हो जेन इस हॉस्पिटल में भी हम लोगों को सिखाते हैं अब इन ही पेशन्ट से पूछते हैं आपको कितने दिन हो गए क्या तकलीफ थी और क्या फाइदा हुआ यहां की तकलीफ थी आपको क्रेड़नी खराब थी तो क्या बोला आपको डोक्टर ने बोला कि आपकी कभी ठीक न जो सिस्टर हैं सर इनकी क्रीनी खराब थी वह बरक निंग कर रही थी तो हमसे बोला गया था या तो आप डाइलिसस कराई या फिर ट्रांस्प्लाट कराई तो हमने एक बार उनसे बोला सर क्या हम एक बार आयरवेदा में जा सकते हैं बहां पर भी देख सकते हैं कुछ जड किड्नी की प्रावलम है कब से महसूस है सर हमारी दीदी को चार-पांस साल पहले स्टॉन था किड्नी में तो उसका एक सर्जरी हुई थी उसके बास सही हो गई थी लेकर दीरे फिर से स्म्टम आने लगे और फिर से जैसे सूजन आने लगी बॉड़ी में और पेन रहता था यह सब स्म्टम आने लगे तो हमने फिर से जाच करवाई तो इसमें बताया कि हम लोगों को अभी आपकी दिदी को यहां आए वे पांच दिन हो गए हैं आपको क्या फारक लग रहा है इनके क्या फाइदा लग रहा है अपको सबसे पहले तो जो सूजन थी वो बिलकुल कम हो चुकी है और घर पर रहती थी तो थोड़ी वैसी अनमनी रहती थी सोचती हम सही हों गया नहीं यहां पर आके बिलकुल चंगी है और बिलकुल खुस हैं और हमको फुल हंडेट परसेंट उम्मीद है महां सबसे पहले तो हम आयरवेदा और अचार जी को थैंक्स बोलना होते हैं उनको भी मतलब परिमिशन नहीं दी जाती है कि आप एलाच करो पेसेंट का क्यों कि वह खुद चाहिए कि हमारी सब चले लेकर हम हम बहुत मतलब सैटिसफाइड है और थैंक्स करना चाहेंगे चार जी का मैं सुझो बहुत सारी पेसेंट अदा मिल दे कैसी होस्प सासुमा को तकलीफ थी आपने बोला था आपका होस्पिटल चले का कैसे हां इनकी सासुमा का करिट नहीं साड़े नों पहुंच गया किड़नी फेल थी इनसे पुछो इन्होंने कैसे खुद ही ठीक करा हमारे पास नहीं लेकिया है अच्छा बताई क्या प्रॉब क्या प्र सबसे पहले तो जो भी खा रही थी पच नहीं रहा था दस मिनिट के बाद वह सारा चीज बहार आ जा रहा था पानी तक नहीं पच रहा था क्रेटिन लेवल बढ़ा हुआ था और उसमें यूरिया फास पूरा मतलब सारा हम्देर पास रिपोर्ट है साइध मोबाई अचा उचारी जो आपने क्या कीा की जब आपको इदिख ए कृटिव चाहरी ची का वीडियो देखने क्रीच अधि च ज Gray को चारते करते करते फिर दिमाग में पूरा क्ल्कालेसल महार चाट बना के उनका सुबबा सेल् ouais साम थे कर लिए और इस यह को लगता अटाइस दिन के बनाके इन्होंने घर पे खुद को ठीक कर लिया क्यों होस्पिटल में जाते हैं आपकी अभी ताजाबाद बता है मेरे पापा को गाल प्लडर का कैंसर है अच्छा ठीक है और डेली 100 ml बन रहा है को अगस्त से तकरीबन ती सप्टेंबर तक बुखार उनको रहा है एक सो दो डिगरी तीन डिगरी लाश्ट में वहां से घर ले आए बस यूट्यूब खोला कुछ नूसका वेगर है पीपल नीम तुलसी वीडियो देखाएं का बनाया दो खुरा के बाद से जो फ बनाया जाओगे अभी तक फिर आया नहीं क्या चमत बश्रेइड टिकार रहें है वह आ यह से बात करना चाहता थनके माधियम से भाद देश के लोगों के लिए अपील ले लो क्या कहना चाहोगे अब देश के लोगों किनकी फेल लीभर पेलाया या कैन्सर आप क्या बोलन सब्सक्राइब करते हो ना तो कंपनी को बोलो हमें आयूश कवर वाला एल्टी शोनस सही है तो हमारे हसा उस्पिटल में चलता है प्रस्टनल निवा पूपक अभी करवाया है मैंने तो उसमें आयूविद कवर है बस ठीक है बहुत सारी लुगों को यह पता ही नहीं के हैसा क हो गया संजीवनी पॉलिसी है तीन से पांच रुपर में आपको तीन लाग तक का इलाज शिरफ हाई दो मिल सकता है शिरफ तीन से पांच रुपर में तो भई अब लोगों को ही समझना पड़ेगा आप जो से भाई लोग हमारा स्योप करेंगे तो लोगों को समझाएंगे अचार जी किडनी की बहुत सारी स्कैते हैं अरी है भी आपको बहुत सारी हॉस्पिटलों में फिर बॉक्ते होते हैं और लागों को यह इस बतिम नहीं करना मुश्किन है हम कह नहीं सकते किसी भी चैनल पर टीवी पर नहीं बोल सकते न्यूस पर में लिख सकते क्योंकि ड्रग एंड मैजिक रेमेडी आक्ट है आप किड़नी ठीक कर दो लेकिन बोल नहीं सकते आप शुगर ठीक कर दो लेकिन बोल नहीं सकते तो हमें क्या बोलना पड़ता है तो यह देश के लोगों कोई सोचना पड़ेगा कि हम सब को आइडवेद और नेच्रोपेथी पर भरोस्ता करना ही पड़ेगा क्योंकि अब बताओ खाली बुखार की वज़े से इनको हॉस्पिटल में 10 लाग का बिल बन गया अगर इनको कोई सिंपल बतायता कि गरम पानी की बाल्टी लेकर चालिस डिग्री टेंपरेश्चर रखके इतने पाउं डूबो के बैठ जाओ और साथ में गरम गरम पानी गुट-गुट करके भी हो तो दो-चार घंटे में बुखार उतर जाता है बैसिकली बुखार हमारा मित्र है बुखार अगर आप शादी में गए और खूब खाके आए और आपको पॉटिया लग गई तो आप जाते हो सो कोड़ बड़े डॉक्टर के पास वो बोलता है गोली खा और रोक लो क्यों भई या हीरे मोती निकल रहे है रोकना क्यों है गंद निकल रहा है नहीं खाना निकालना है ल स्यानी है बॉडी को पतया मुझे कब क्या करने है है हम बॉडी को को समझे लें तो यह बॉडी हमारा साथ ये बॉनी को समझे तो डॉक्टर का साथ देंगी आपतर को रुच्ञ –शाल वंजर से बहुत बीमार रहता था है मैं 19 साल तक मैं दुनिया जहान की द्वाईयां खा चुका था कभी ठीक नहीं हुआ मैं 19 साल का था मेरा वजन 49 किलो था हर 3-4 मिने में टाइफर नीमोनिया कभी जॉंडिस होता रहता था मेरी मम्मी ने तो कोई डाक्टर नी छोड़ा था सबसे द्वाईयां खिलाई और अख पर एक साइड मुझे बिठाया एक साइड पर वो गेहूं और शनी को दान देते हैं ना उस ते मैं 36 किलो का था तो उतना दान भी दिया लेकिन उससे भी फरक नहीं पड़ा अखीर आईरवेद के मेरे मौसा जी आईरवेदी डॉक्टर थे जब मैं उनके पास गया वहां मै सब्सक्राइब करें तो आपको ज्यादा पता चलेगा जैसे सवाल पूछो कि जब इनको किसी को कुटा काटता तो यह क्या करते हैं अगर मैं आप सी पूछता हूँ अगर आप कुटा काट गया तो आप क्या करोगे लगाएंगे क्यों लगवाओंगे वैक्सीन में क्या है पता क्या है यह नियुक्ता पहला हमें बताया गया कि कुट्टे ने काटा तो जल्दी से डॉक्टर के पास जाओ और मेरे को आपका साथ क्यों होए थे कुछ आईडिया आपको आप लोगों से पूछ रहा हूं कोई आईडिया है आपको कि जब पहले चौदा टीके लगते थे छोगए अब साथ से दो गए क्यों हो गया ऐसा कुछ आईडिया है निवो तो अच्छा काम करते थे आब और बोहाइवाला को आइडिया कि 14 की जगा एक हो गया क्यों हो गया मेरे सजेशन से इसलिए होगा कि पहले जैसे कुट्ते ने काटा तो समय तनी टेकनोजी नहीं थी तो पता नहीं चला होगा कि उसमें कितना उसका जो रेविस के बायरेस हैं तो उसे साफ से चहुदे लगा देते अब लेकर स पढ़ाया गया कि कुट्टे की बाड़ी में रैबिज है ठीक है अब उस इंजेक्शन में क्या है आप से पुछ रहा हूं तो नो अब हमें बोलते हैं कि अच्छा घर कील काट कील लग जाता है तो हमें बोलता है एंटी कुछ होता ही नहीं आँ लाइफ में जो कुट्टे क काटने से मेरी बॉड़ी में आया वही उस वैक्सीन के लिया था तो वैक्सीन क्यों लग वाई जब गूगल पर सर्च मारो कि वह 14 की जगा वे क्यों लगता है तो कंपनी का दावा है क्योंकि जो वह कंपनी है पूरी दुनिया में वह एक ही है जिसके बास पेटेंट है कुटे के काटने की वैक्सिन बनाने का वह कंपनी बोलती है कि अबादी 800 करोड हो गई मैं इतनी प्रडेक्शन नहीं कर पा रही इस चक यहां पर प्रड़ जंता पर लाल मिर्च लगा चाहिए थी और तीन दिन तक खाना ना खाके हलदी का पानी आप आपको गिलोए का पानी और आपको बॉडी में हरी सबजियां और जूसिज लेने चाहिए थे और बॉडी को प्यूरिफाई करना चाहिए था बॉडी खुदी एंटी बनाती एंटी बॉडी बनाती है बहर से कहीं एंटी बॉडी नहीं आता आप लोग सोचते हो सांप ने टा तो ऑन्टी वेना काम करता है क्या है बताओ सापने गाटता तो आप नइंटी बैनल लगवाते हो बताओं एंटी वेना कैसे तियार होता है बता आओ कौन सी किताब में बढ़के आयो भई घोड़े को सांप को कटवाया जाता है सुन लो घोड़े को पहले सांप से कटवाते हैं ठीक अब जब घोड़े को सांप ने काट लिया तो उसकी बॉड़ी ने क्या बनाया एंटी बॉड़ी फिर घोड़े का खून निकाल के वैक्सीन मना देते हैं उसको बोलते हैं अब पहली बाद तुम गोड़े हो तो तुमें क्यों लगा रहे हो वह बला दूसरी बात फिर गोड़े को जिस साप ने काटा अगर आपको वही साप काटे तो तो वह एंटी वह वहनम काम करेगा भी में भी अदरवाइस वह गोड़े का बलट ह करना क्या था पहली बात दुनिया में अगर सौ साप है तो जरीले सिर्फ एक या दो है साप जरीला नहीं होता साप के डर से इंसान मरता है तो अगर हमारे पुराने टाइम पर जड़ी बूटियों से जाड़ा करके भी लोग साप का जैर उतारते थे अब अगर मैं यह बात अपनी बुद्धी को दबाओ और डाक्टरों के गुलाम बनो बस करना क्या चाहिए देखो कुटा काटे और अगर मालो आपको बंदर काटे या बिली काटे या आपको कील लगे तो आपको तीन दिन तक खाना नी खाना सिरफ और सिरफ हरी जड़ी बूटियां लेनी है हल् अगर आपको करोना भी आया था ना तो तीन दिन खाना चोड़ना चाहिए था आपको आइडवत कहता है लंगन परम आउश्दम की उपवास ही परम आउश्दी है यह मैंने नहीं लिखा चरक सहीता में लिखा हुआ है मार्शी चरक ने बिल्क चारी करोना टाम कुई बहु लेकिन आपकी करते हैं बुखार में मुह कोड़ा हो जाता है लेकिन आपके कहते हो हल्वा बना दो हमें खाना नहीं होता उस ताइम पर क्योंकि भगवान ने टेस्ट हमारा जान बूच के छीना की इनसान मत खा लेकिन हम क्या कहते हैं पीली दाल लेले खिच्ड़ी दे उसे पूछने जाएंगे कुछ खाएगा बाभू और मेरा पुत्तर कुछ खाएगा अरे भई नहीं खाना लेकिन जब छे बार एक इनसान को पूछोगे तो चार बार हो कहते है हां जी खाना है तो फिर इनसान मरे गई अचारी तुसी कहने हैं कि जो दो बंदीन गुस्ता ह अगले नहीं खाना चाहिधा तो साथे द्द्धा होनदा को बन्दा गुस्ते हो थोड़ा सा खालो खाने से कौन सा गुस्ता है मैं आप से पूछ रहा हूँ कि मिक्सी है आपके गर में बिलकुल जब मिक्सी में समान पीस्टे और गरम हो जाती है तो क्या करते हो बंद गर ने उसको चलाके रखो ना, फ्रिज चलाके रखो वहistesने दो हाँ तो ऐसी हमारी बॉर्डी है शर जब हमारा मुड्छ खराब होता है गुस्टे में लड़ाई होती है लोरह होते हैं तो हमारी बॉर्डी में काल्टी सुल हार्बन बड़ा होता है दोपामिन, एंडॉर्फिन, सेरेटोनिन, ऑक्सिटोसिन कम होते हैं, तो उसके महारा खाना जहर बन जाता है, बिमारी बनाता है, और हम जादा बिमार पड़ते हैं, तो अब मैं सिरफ आपको यही बोलना चाहूँगा, बड़ी से बड़ी बिमारी, यह आपके सामने पूरा मैं चाहूँगा बिया दिखाने सारा, और हमारे कुछ जो साथी, यहां पर कुछ एड्मिट है, कुछ पेशेंट है, मैं चाहूँगा, एक पेशेंट हमारे सो दोर है, इनसे भी मिलते हैं, तो सर आप ही बताईए, एक बार उठके बताओ, कहां से आप आये हो, क्या दिक्क काव हो गया, इससे आपूले कि निकालना पड़ेगा किसी को बेचना है वो, आपको पता है कि कि यह रिपोर्ट आया अभी ने निकालो, यह देखा कि हलक हलका का काम कर रहा इसे पहले लोटस गामा काही था पटना का अच्छा तो उसमें 0% शाल तो उसमें बीकाम करता था कि अब यहां कितर दिन एक हो बताओ चार दिन लीज इसंध में दर्द होता था कि अब ट मत कम आया आ खाट गोलिए आपकनE कने प्र grape है किन दिनिन से परशानता चारीे डर्द कं हो तो आइरवेद फास्त है आपके सामें 15 मिंट के अंदर उन्होंने क्रेला निम सिर्फ पैरों के नीचे कर रहा है और मुह में टेस्ट आया तो आइरवेद कहां से स्लो है यह हमारे दिमाग में मेडिकल माफिया ने डाला है कि हम इस तरह से आइरवेद पिछड़ा हुआ है यह आइरवेद उल्टा सुपर फास्त है क्या बात है तो यह हमें ही समयना पड़ेगा चारी आप अभी तुमसें बहुत सारे से फूड रख्या पाई भी तो डिनल गलवत करें ने चाहांगा एक तुसी प्रषावी देओ कि स इनों 20-20 बैड़के हैं जैपुर जोटपूर 20-20 बैड़के हैं दिली में 20-20 बैड़के दो हैं तो हमारे यह हैं जहां एडमिट हो सकते हो इसके अलावा यह हमारे हैं जहां आप डेली जाकर ट्रीटमेंट ले सकते हो चंडिगार जीरगपूर संगरूर लुद्याना पीना सिखाके लोगों ठीक रहना सिखाते हैं और हमारे हॉस्पिटल हो यह हॉस्पिटल है यह क्लिनिक से सब जगा डाइट फ्रूट सैलेड यह सेभ यह अध्रा की हल्दी यह करे ले नहीं इनी सेम पेशेंट को ठीक करते हैं अचारी नहीं तुसी रखे सी यह लॉंग भ के इंडेवें लोंग इस तरह Sharp читin रात नू अपर शेव दाल देनिया है आफ लॉंग यह अनुटर नश्छी चेश्फटा कुझ पूरआ सिनवें अल धंभ लॉट करने इस तरीक कि आ स में पूरे सेव और दोस्टी ale ऑस्छे जड़ी बुन्दा पेंदी हैं अपनी ओस दे विचे रख देना है जाली ढख देना उत्ते कोई ते स्वेरे ए लॉंग कट के लॉंग कट लेने हैं ते सेव नू चठनी बनाके कद्दू कस करके अपन अराम नल पांच मिन्टे चबा चबा के खाना है उद्दा वैसे नहीं खा सकते है अपना नॉर्मल तरीके लेना लखाने है नहीं चबाना जाता है ना मुँच गुमाना जाता है क्योंकि लॉंग दासर आगया ना फिर अगर आपका खावांगे ना एक खाना 14 जनरी तक जदो मकर सकरांती तक क्योंकि उस तबाद सूरज दी दिशा बदल जाएगी सूरज उतरायन दक्षी आये ना सीस्टम सुने होगा तो बिल्कुल बिल्कुल ए तोड़ा से तोड़े लंग्स वास्ते फेफड़ें वास्ते जुकाम वास्ते खांसी वास्ते राम बान काम करूगा तो आनू अंदर इम्मुनिटी बहुत जल्दी बढ़ाएगा एंदे पर हाट आटाएक पाह जाए थोड़े सामने किस नों होगा द्याट लेकिन अगर पेशन नों होश है अजी कहने है एड़ा वड़े अध्रक दे तुकड़े आप पादो पहले उन्हों थल्ले बिठा दो हाट से पोजिशने फिर उन्हों चबादो एन चबाए एन चबाए बं हार्ट से पुजिशन ए ऐस तरह बहना हुंद है मतलब अपप थल्ले जमीन ते बैगा जाईए एस तरीके बैजी ऐस तरीके लेकर जमीन ते कुरसी देनी टिक सकता है हार्ट से पुजिशन बिठाके ए अदर जने टुकड़े आपपा खाने शुरू कर देने हैं एनना खाना ह कि अपने अखाई चो पानी आ जाए लगबग पांच सत मिन्टा ही पानी आना शुरू हो जाएगा तो आनू देखो के तो आड़ी हॉस्पिटल तुसी पहुंच पाऊगे असानी नाल तो आणू डाक्टर दी मदद मिल जोगी हो तो आड़ी जान बच जाएगी ए तो आड़ बंदेहनों होश वापस लोगा अओंँ मीद है नबउप्रसेंट जाएग और लानू अगर सीटुल जोग क falls अखर यॉन जनित्या रिकार अगर यहाण कर सकता है ज़ून हुआ नहीं देखो आपकर अलड़ी कर द आतुन नहीं कर सकता है नूमुर één जत्र जे अवर गार य होश वापीस आ सकते हैं तेक सब्सक्राइब या पैंदी स्थिती रखिए आज कल दे बहुत सारे लोग का नहीं पदा के किस तरीके जना पैंडा हूं जिने भी किड़ी फेल दे पेशन्ट नहीं आपा इना दा पैर उच्छे कार देने या सिर्थले कार देने या दास डिगर पानी तेम्परिचर दे पानी गरम करके पेशन्ट नहीं एस तरीके बठाने है पानी अथे तक भर दे आसी अगले तक जदो एथे पेशन्ट बैठ दे वेच्छ ते ओंदे पसीना निकलता है ती जी किड़नी वापस वरकिंगे जा जान्दी है ते यह जड़ी किड़ी है यह वापस जड़ी शिकूड गई खराब हो गई वापस अपने अपनों ठीक करना शुरू कर दे जी है तो सब्सक्राइब की तुसी साथे आउडियोंस नो की तुसी सनेहा की दोंगे कर दे का चाहिए किड़नी फेल होगे मामें लीवर फेल होगे मामें कैंसर होगे मामें ग्यान कठथा करो मैं एलो पेट इनो बधिया दसना एलो पैठी मौडरन साइंस वदिया साइंस है लेकिन जड़िवे अस तो बचो इंडियों ऑस कोश dentro किते हैं सकता है ए आज्यां वापस किड़नी रीग्रो हो सकती है किड़नी अपने आपनों पर रिजनरेट करने ते ए रिसर्च दुनिया तक तो आड़े चैनल दे मातब तो पुछना चाहिए कि साड़ी बॉडी तन ताकत है सारी बारे नू ठीक करने आप पनो उस्ते काम करना चाहिए एक वरी स्टूज पर बारे नू जो सर्फ मेडिकल दू तरजी दे रहें के डिकल लेंदे बीची जाना असी आइरवेद अंदर आओ साधी कंपनी साधी संस्ता कोई कोर्सिज भी करना निया है जड़ी इनसान नू एनी नौलीज देनिया कि अपना डॉक्टरा आप बंद सकता बंदा ते वो बंद सकते कोोर्सिज करके अपनों बेनिफिट हो सकता अपा आप अपने लोकां दी रिष्टे आ्राण दी परिवार्द लोकां दी बदत कर सकते हैं क्या बार सो बात चंगल अधा थानु मिलकर और आशी रहे ही अचान आके विलाज आपने बीची कर सकते हैं सो अशी